हेलो गाइस, Purnima's Kitchen में आप सबका स्वागत है। मैं पूर्णिमा आप सबको जोहार। तो चलिए आज हम बनाएंगे पोई साग की सब्जी। सिंपल सब्जी हम नहीं बनाएंगे, मसालेदार वाली सब्जी बनाएंगे दोस्तों। तो साग को हम अच्छी तरह से काट लिए हैं, उसे हम पानी में अच्छी तरह से धोएंगे। डंठल हम अलग रखे हैं, उसे भी हम पानी में धोएंगे दोस्तों, आलू और पोई साग का डंठल को। लहसुन और सरसों लेंगे, थोड़ी सी जीरा लेंगे, धनिया लेंगे, थोड़ी सी गोलकी भी लेंगे, हरी मिर्च लेंगे दोस्तों। तेल हम गरम करेंगे और आलू पोई साग के डंठल को अच्छी तरह से हम फ्राई करेंगे, क्योंकि फ्राई करना बहुत ज़रूरी होता है, नहीं तो डंठल कच्चा रहता है दोस्तों। तो हमने सभी डंठल को अच्छी तरह से ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे और इसे निकाल कर रख लेना है एक बर्तन में। तेल हम गरम करेंगे, कटे हुए प्याज डालकर फ्राई करेंगे ब्राउन होने तक। मसाला हमने सरसों लहसुन पीसा था, उसे भी हम डालकर अच्छी तरह से पकाएंगे, नहीं तो पोई साग की सब्ज़ी अगर आप मसाला पहले नहीं फ्राई करेंगे तो मसाला मसाला आपको साग लगता है दोस्तों। तो इसीलिए फ्राई करना बहुत ज़रूरी होता है पोई साग के लिए। तो हमने सभी मसाला को अच्छी तरह से पका लिया है। उसे जितना अच्छा भूनेंगे सब्ज़ी उतना टेस्टी होता है। हल्दी हम डालेंगे कलर के लिए। कटे हुए टमाटर को डालकर हम पकाएंगे दोस्तों और उसे अच्छी तरह से भूनना है ताकि मसाला का एक भी कच्चापन ना रहे। फ्राई किया हुआ आलू और डंठल को हम डालेंगे और अच्छी तरह से मसाला को हम मिला लेंगे दोस्तों। कटे हुए साग को भी हम डालेंगे। थोड़ी थोड़ी पानी डालकर चलाना है ताकि मसाला पकते जाए। स्वाद अनुसार हम नमक डालेंगे। कटे हुए साग को भी हम डालकर पकाएंगे दोस्तों। सब्जी देखिए डंठल पक चुकी है। अब हम ऊपर से साग को डालेंगे, क्योंकि साग बहुत जल्दी गल जाती है, इसीलिए हम ऊपर से पहले लास्ट में डालेंगे दोस्तों, ताकि सभी अच्छी तरह से मसाला में ये घुलकर पक जाए। तो सभी को मिलाना है, जितना भी मसाला है अच्छी तरह से चलाते हुए साग को मिलाकर थोड़ी देर ढककर रख देना है दोस्तों, क्योंकि पोई साग ढकने से थोड़ी पानी छोड़ती है तो वो और अच्छी तरह से पक जाएगी। थोड़ी सी हमने चीनी डाला है स्वाद के लिए। पोई साग में चीनी डालना बहुत ज़रूरी होता है टेस्टी के लिए दोस्तों। तो देखिए पोई साग का पानी छोड़ा है, ये अच्छी तरह से पक चुकी है और हमारा रेसिपी भी बनकर तैयार हो गई है पोई साग की दोस्तों। अगर आपको पसंद आया हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके दोस्तों। और इसे थोड़ी देर बनकर।